हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज मैं आपको काला चना और काबुली चना मिक्स में बताऊंगी कि छोला कैसे बनाना है। बहुत सिंपल आसान तरीका है बनाने का, आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिए और बताइए कैसा लगा आज का रेसिपी। तो चलिए मैं आगे बताती हूँ कि क्या करना है। ये छोला देखिए फ्रेंड, मैं सुबह में ही डाल दी थी पानी में भिगो के। ये जब मैं अच्छी तरीके से ये भिगो के रखी थी जो अच्छी तरीके से तैयार है, तो इसको मैं क्या करूँगी, कुकर में डालना है। डाल के इसको दो चार सीटी लगाऊंगी, ज़्यादा नहीं, दो चार सीटी लगाऊंगी। इसमें मैं कुछ मसाला डालूंगी, सो वो देखिएगा ध्यान से क्या मसाला डालूंगी। जो भी डालूंगी खड़ा मसाला डालूंगी, ठीक है। पाउडर में सिर्फ मैं इसमें हल्दी पाउडर डालूंगी और नमक डालूंगी हल्का सा, बस। उसके बाद जो भी है इसमें खड़ा मसाला थोड़ा सा डालूंगी, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आए और बनके हमारा बहुत अच्छा छोला ये तैयार हो जाए, ठीक है। तो ये देखिए मैं इसमें डाल दी हूँ। अब इसमें मैं थोड़ा सा कुछ खड़ा मसाला डालती हूँ, जैसे कि खड़ा मसाला में लेना है क्या है, देखिए ये हल्दी पाउडर है। खड़ा मसाला में क्या लेना है, आप तेज़पत्ता लीजिए, हल्दी पाउडर डाल डाल दी हूँ। थोड़ा सा इसमें पानी डालें, एक से मतलब अपने हिसाब से एक से डेढ़ गिलास, ज़्यादा नहीं पानी डालना है, बस इतना डालना है कि जिस चना जो है हमारा अच्छी तरीके से सीज जाए। तो ये मैं हल्दी पाउडर डाली हूँ। अब इसमें थोड़ा सा देखिए दो तेज़पत्ता डालना है, दो सूखा मिर्च डालूँगी, गरम मसाला डालूँगी। गरम मसाला में आप खड़ा गरम मसाला डालें, पाउडर नहीं डालना है। उसके बाद नमक थोड़ा सा डालना है, हाफ चम्मच। उसके बाद इसमें मैं सीटी लगा के, अगर आपके पास टमाटर हो फ्रेंड तो आप एक टमाटर भी डाल दीजिएगा, उससे क्या होगा कि सब्जी का कलर बहुत खूबसूरत आता है। तो कलर अगर चाहते हैं तो आप एक टमाटर डालिए, यूज नहीं कर रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो डाल सकते हैं। उसके बाद क्या करना है, ये सब मसाला को डाल के ढक्कन बंद करके और मैं इसे सीटी लगाऊंगी। दो चार सीटी लगाना है, चार लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद फिर इसे मैं छलनी में छान के आगे बताती हूँ कि क्या करना है। मैं बना रही थी आज छोला, तो मैं सोची कि चलो आप लोग से रेसिपी मैं आज का शेयर करती हूँ कि हम लोग कैसे बनाते हैं छोला घर पे मिक्स चना का, जैसे कि काला चना और काबुली चना का मिक्स अगर बनाना है तो कैसे बनाते हैं। और टेस्ट का भी ख्याल रखना है, कलर का भी ख्याल रखना है, क्योंकि हम लोग कलर, हम लोग के सब्जी में कलर होना चाहिए फ्रेंड, क्योंकि कलर जब तक नहीं होता है ना तो अच्छा नहीं लगता है, देखने में खूबसूरत होना चाहिए, ठीक है। तो ये देखिए मसाला मैं कुछ ज़्यादा विशेष नहीं ली हूँ, ये अदरक लहसुन का पेस्ट है, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और ये जो मैं ली हूँ थोड़ा सा चिकन मसाला, चाहे आपके पास जो भी मीट मसाला, चाहे गरम मसाला। गरम मसाला मैं यूज नहीं करूँगी क्योंकि गरम मसाला मैं खड़ा यूज कर चुकी हूँ। तो आप चिकन मसाला या मटन मसाला जो भी है आप उसको यूज कीजिए, किसी भी कंपनी का लीजिए, पर अच्छा होना चाहिए। और इस सबको क्या करना है, मिक्स कर देती हूँ पानी में। पानी में मिक्स करके थोड़ा देर मैं इसे छोड़ दूँगी इस तरीके से ही। देखिए मिक्स कर दी हूँ। अब मिक्स करके क्या करना है, छोड़ दीजिए। ये मैं प्याज कटिंग कर ली हूँ, प्याज ली हूँ मैं तीन चार प्याज ली थी, बड़ा बड़ा साइज का है क्योंकि छोला है तो छोला में प्याज भी चाहिए। देखिए लहसुन भी डाली थी फ्रेंड, मैं बताना भूल गई थी। खड़ा लहसुन भी डालना है। जब चना चना को हम उबालने के लिए रखेंगे ना कुकर में, तो उसे ना उसमें दो अब तीन लहसुन डाल दें, खड़ा लहसुन ही डालना है। एक बार आप इस तरीके से बना के देखिए कैसा लगता है। मिक्स चना का ऐसे भी बना सकते हैं, चाहे कोई भी चना का आप ऐसे बना सकते हैं। अच्छा बनता है सब्जी, बहुत अच्छा, टेस्ट में भी बहुत अच्छा आता है, कलर भी बहुत अच्छा आता है सब्जी का। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, कमेंट कीजिए, बताइए कैसा लगा रेसिपी आज का आप लोग को। आगे भी मैं बहुत सारा वीडियो डाली हूँ फ्रेंड रेसिपी का, अगर आप लोग को देखना हो तो देख सकते हैं। अगर इडली का भी मैं डाली हूँ, ऐसे मैं अभी इडली का मेरा रेसिपी फिर आने वाला है, मैं डालूँगी इडली का रेसिपी, क्योंकि अब <clears throat> गर्मी का सीज़न आ गया ना, तो अब ये सब थोड़ा सा चलेगा। इडली हुआ, डोसा हुआ, तो ये सब का रेसिपी अब मैं डालूँगी, तो आप लोग देखिएगा। पहले भी मैं डाली हूँ बहुत सारा रेसिपी, आप उसको भी एक बार देखिए ज़रूर कि क्या डाली हूँ, कैसे बनाना है, क्या करना है, एक बार आप लोग बात ज़रूर कीजिए, ठीक है। ये देखिए कुकर में मैं क्या डाली हूँ, ये है हरा वाला जो इलायची होता है ना, वो डाली हूँ। हरा इलायची दो गो आप अच्छी तरीके से तोल तोड़ के डालिए। और दालचीनी डाली हूँ एक ठो, और बड़ी वाली इलायची है ये डालना है। ज़्यादा इसमें अब कुछ विशेष मैं नहीं डालूँगी। अब मैं इसमें सीधा प्याज डालूँगी, क्योंकि गरम मसाला मैं डाल चुकी हूँ, तो इसमें मैं प्याज डाल के इसको अच्छी तरीके से भूनना है। हल्का सा भूनेंगे, इसमें हल्का सा नमक भी डालूँगी। आप देखिए कैसे करना है, इस तरीके से आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं है फ्रेंड, बहुत सिंपल तरीका है बनाने का, कुछ झंझट नहीं है। आप झटपट में बस पाँच से दस मिनट में ये सब्ज़ी बना सकते हैं छोला। ये प्याज हमारा तैयार हो रहा है। जब प्याज हमारा गोल्डन कलर का हो जाए, पूरा गोल्डन नहीं करूँगी, हल्का ही करना है, क्योंकि ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है फ्रेंड, क्योंकि मैं इसमें मसाला डालूँगी। और मसाला डालने के बाद ये देखिए, ये इलायची डाली हूँ, छोटा वाला जो इलायची होता है ना हरा, वो इलायची को अच्छी तरीके से चूर्ण बना के इसमें डालें।
ये देखिए, इसमें मैं डाल चुकी हूँ। अब इसको इसी तरीके से चलाते हुए जो मैं मसाला तैयार करके रखी हूँ ना, वो मसाला को भी मैं इसमें डालना है। पहले थोड़ा सा नमक डालिए, क्योंकि नमक ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि नमक हम पहले भी डाल चुके हैं ना, तो वो ध्यान में रखते हुए आप हल्का सा नमक ही यूज कीजिएगा, क्योंकि फिर ज़्यादा हो जाएगा तो दिक्कत होगा, तो उसी हिसाब से नमक का यूज कीजिए। प्याज हमारा लगभग हो चुका है। अभी मैं इसमें मसाला डालूँगी, जो मसाला बना के रखी हूँ ना तैयार करके एक प्लेट में, वो मसाला को इसमें डाल के उसके बाद अच्छी तरीके से मैं मसाला को कुछ देर भूनूँगी। ज़्यादा नहीं भूनूँगी फ्रेंड, ज़्यादा नहीं, बस एक से दो मिनट मसाला को भूनूँगी। और उसके बाद फिर देखिए मैं इस मसाला को कैसे मैं इसका अच्छा ऐसा एक पेस्ट ग्रेवी तैयार करती हूँ। देखिए मसाला भी कुछ खास नहीं है, बहुत सिंपल मसाला डाली हूँ, कोई ख़ास मसाला नहीं है और हल्का मसाला है। नहीं तो छोला में तो ऐसे भी होता है कि प्याज व्याज पीस के भी देते हैं ना, तो वो भी मसाला बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो वो ठीक नहीं लगता है। तो मैं हल्का मसाला दे के आप कैसे छोला अच्छा अच्छा से अच्छा बना सकते हैं वो मैं बताई हूँ आपको। ये मसाला कैसे तैयार हो गया फ्रेंड, देखिए इसको मैं क्या की, पहले मसाला जो भुनी ना, उसके बाद मैं इस मसाला को डायरेक्ट सीटी लगाई, दो तीन सीटी पहले मसाला में लगा दी हूँ, जिससे कि हमारा प्याज बहुत अच्छी तरीके से तैयार हो जाए और मसाला भी हमारा जले भी नहीं और टेस्ट बहुत अच्छा है। आप एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा। और उसके बाद जब मसाला हमारा तैयार हो गया तो फिर मैं क्या की, इसमें छोला डाली, जो छोला मैं तैयार करके रखी थी, कम चना, काबली चना और काला चना, दोनों को इसमें डाल के इस तरीके से इसको थोड़ा देर कुछ देर भूनिए, ज़्यादा नहीं, दो मिनट तक भूनिए। उसके बाद इसमें मैं पानी आप डाल के आप सीटी लगा दें। ज़्यादा सीटी का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैं पहले भी इसमें चना में सीटी लग चुका है, मसाला में मैं सीटी अलग से लगा चुकी हूँ और लास्ट है जो कि सब मिला के एक बार सीटी लगाना है। तो बस अब दो सीटी इसको लगाइए, कम आँच, एकदम धीमा आँच कर दीजिएगा। धीमा आँच करके बनाने से क्या होता है ना कि सब्जी जो भी हो अच्छी तरीके से पक जाता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। जो जल्दी जल्दी सीटी लगता है ना फ्रेंड, उसका होता है क्या कि सब्जी भी पकेगा नहीं आपका उतना अच्छा तरीके से और टेस्ट में कुछ फ़र्क ज़रूर होता है। तो जब भी कुकर में बना रहे हैं तो सब्जी का आप सब्जी किसी भी चीज़ का, तो उसका गैस का फ्लेम हो चाहे किसी भी चीज़ पे बना रहे हो तो उसका फ्लेम जो हो थोड़ा सा कम रखिए। ये देखिए बस पानी मैं इतना ही डालूँगी। अब मैं इसमें दो सीटी एकदम धीमी आंच में लगा दूँगी और लगाने के बाद हमारा छोला बनके तैयार है। फिर आप चलिए अब आप दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड ये हमारा छोला बनके तैयार है। कैसा लगा आपको हमारा रेसिपी? कितना सुंदर कलर आया है देखिए, हम लोग ना पहले सब्ज़ी जो है ना, कलर जो सब्ज़ी का होना बहुत ज़रूरी है। अगर कलर अच्छा नहीं लगता है तो देखने में तो फिर लगता है कि टेस्ट भी अच्छा नहीं होगा। तो कलर का भी ध्यान रखते हैं, सब्ज़ी का खूबसूरती का भी ध्यान रखते हैं और मसाला जो भी है वो तो ध्यान रखते ही हैं। तो आप देखिए, अगर हमारा रेसिपी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और बताइए कि कैसा लगा हमारा रेसिपी। देखिए हमारा छोला कितना सुंदर लग रहा है। तो ये हमारा आज का वीडियो, ये वीडियो आज का, और फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much, support ज़रूर कीजिए।